Hello everyone, welcome to this video और मेरा नाम है अमन त्रिवेदी और फाइनली वो अपडेट जिसके लिए आप सभी लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, मंडे को ट्विटर कैंपेन भी करने वाले थे, वो अपडेट आ गया है। SSC cgl का जो एग्जामिनेशन के बारे में हम जो बहुत बेसब्री से वेट कर रहे थे उसकी डेट आ गई है and it is final now कि 2021 का जो सीजीएल है उसका जो एडवर्टीजमेंट है वो 23 दिसंबर 2021 को होगा। यानी कि ये जो अटकलें लगाई जा रही थी, कुछ लोग कह रहे थे कि जो सीईटी है, सीईटी के साथ में आपका सीजीएल होगा इस साल, वो नहीं होने वाला है, ये तो फाइनल हो गया। यानी कि जो एग्जाम के जो एडवर्टीजमेंट है अगले हफ्ते आपके वेंसडे थर्सडे तक आपका ये एडवर्टीजमेंट आ जाएगा, यानी कि जॉब एप्लीकेशन लिया जाने लगेगा, अप्लाई कर सकते हैं। और 23 जनवरी तक एप्लीकेशन ली जाएंगी और 22 अप्रैल को सीजीएल का पेपर होगा। जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल, 4 महीने आपके पास बचते हैं। इसके बाद अगर बात करें सीएचएसएल की, <clears throat> तो सीएचएसएल 2021 का जो एग्जाम है उसकी जो फॉर्म है वो फरवरी में, क्योंकि तेईस जन तेईस दिसंबर से तेईस जनवरी आपका सीजीएल चलेगा। 1 फरवरी से 7 मार्च तक इसका एप्लीकेशन ली जाएंगी और 22 मई को इसका पेपर कराया जाएगा। mts 2021 का जो पेपर है, ये सारी चीजें टेंटेटिव हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। हाँ, इसके अलावा mts का जो पेपर है इसका फॉर्म आएगा 22 मार्च को और 30 अप्रैल तक इसका फॉर्म लिया जाएगा, 22 जून से इसके पेपर कराए जाएंगे, इससे आगे पेपर होंगे, ठीक है। इसके अलावा सिलेक्शन पोस्ट फेज 10 इसका आएगा आपका जनवरी, माह, अप्रैल, मई, मई में आपका आएगा और उसके बाद जून तक इसके एप्लीकेशन चलेंगे और 22 जुलाई से इसके पेपर होंगे। इसके अलावा recruitment of head constable ministerial, तो हेड कांस्टेबल के लिए मैं आपका नोटिफिकेशन आएगा 17 मई से 16 जून तक और 22 मई को इसका फॉर्म पेपर कराया जाएगा। इसके अलावा दिल्ली कांस्टेबल के ड्राइवर का फॉर्म आएगा 27 जून से 27 जुलाई तक और 22 अक्टूबर को इसका फॉर्म कराया जाएगा। काफ़ी लंबा कैलेंडर दे दिया है, कितना फॉलो करेंगे ये वो हम सब वक्त आने पे देखेंगे। इसके अलावा recruitment of head constable A W O T P O in Delhi police examination, ये 4 जुलाई से <clears throat> 3 अगस्त तक होगा और 22 नवंबर को इसका फॉर्म लेंगे ये लोग, 22 नवंबर से इसका एग्जाम होगा। SSC CPO sub inspector in Delhi police and <clears throat> central armed forces, इसका जो पेपर 1 है इसका फॉर्म आएगा 14 अगस्त से लेकर 13 सितंबर तक और इसका फॉर्म पेपर कराया जाएगा 22 दिसंबर से। बहुत लंबा कैलेंडर दे दिया है, मतलब काफ़ी ज़्यादा आगे का, ठीक है। अच्छा, ये डेट नहीं है, ये इन्होंने आ, ये यहाँ पे तो डेट्स हैं, ठीक है। इसके अलावा जो आपका 2022 का, ये तो हमने यहाँ तक देख लिया था 8 नंबर तक, 9 से जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का फॉर्म आएगा 22 अगस्त 2022 से 21 सितंबर तक लिया जाएगा और 22 दिसंबर से पेपर कराए जाएंगे इसमें। <clears throat> इसके अलावा साइंटिफिक असिस्टेंट आईएमडी, ये बड़ा अच्छा फॉर्म है जो आने वाला है अगले साल आपका, साइंटिफिक असिस्टेंट इन आईएमडी। इसमें मेरे एक मित्र हैं, मैं आपको उनसे मिलवाऊंगा भी, आपसे इंटरव्यू करके दिखाऊंगा। तो साइंटिफिक असिस्टेंट इन आईएमडी ये 29 अगस्त से लेकर 28 सितंबर तक फॉर्म होगा और जनवरी 2023 में इसका पेपर होगा।
ठीक है, ये सारे इन्होंने मंथ लिखे हुए हैं, डेट नहीं लिखी हुई है। ठीक है, ये 22 अप्रैल में बता रहा हूँ, ये सारे ईयर लिखा हुआ है इन्होंने, डेट नहीं है। इसके अलावा जूनियर हिंदी यानी कि जो जेई का फॉर्म आता है उसका आएगा नवंबर में और दिसंबर तक फॉर्म भरा जाएगा, मार्च तेईस में होगा। बहुत लंबा कैलेंडर दे दिया है अगले साल तक का, इतना तो मतलब उतना मुझे भी भरोसा नहीं होता है। MTS का इन्होंने दिल्ली पुलिस में दे दिया है, सिविलियंस का ग्यारह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर तक, तेईस फरवरी 2023 में इसका पेपर होगा। Stenographer grade C and D का एग्जामिनेशन का भी इन्होंने निकाला है और ये पाँच <clears throat> बारह यानी कि अगले साल दिसंबर में फॉर्म आएगा और 2023 अप्रैल में इसका पेपर होगा। काफ़ी मैं मतलब मैं इस पर भाव विभोर हो रहा हूँ SSC के इस कैलेंडर पे। एनीवेज, कांस्टेबल का मेल फीमेल दिल्ली पुलिस का एग्जाम का कैलेंडर 2022 का है और ये 2023 में इसका फॉर्म आएगा। 12 फरवरी तक इसका एप्लीकेशन लिया जाएगा और मई 2023 में इसका पेपर करवाएंगे। इतना साहब इतना जब कर ही रहे थे तो फिर सीजीएल का भी दे देते, आगे का क्या रहेगा, मतलब इतना खर्चा हो ही गया था तो है। कांस्टेबल जीडी का दिया है इन्होंने, जीडी का 2022 में आएगा, ये 2023 में इसका फॉर्म आएगा और जून 2023 में इसका पेपर होगा। तो हंसी मुझे इसलिए आ रही है कि कहाँ ये कैलेंडर नहीं दे रहे हैं और कैलेंडर दे रहे हैं तो 2023 तक का देते रहे हैं। अरे भैया अभी वाला दे दो, इसमें मतलब इससे अच्छा तो तुम थोड़ा सा ये अच्छा होता कि आप मुझे ये भी बताते कि आप इसका पेपर कब करवा रहे हो अप्रैल में, टीयर टू कब करा रहे हो, टीयर वन का रिजल्ट कब दे रहे हो और टीयर थ्री कब करा रहे हो, वो ज़्यादा अच्छी चीज़ होती। 2023 तक का आपने कैलेंडर दे दिया, खैर जो भी है अच्छा ही है। आप ये मान के चलिए कि ये सारी वैकेंसीज तो आने वाली हैं आपकी, इनमें से कितनी आती हैं, कितने पेपर टाइम से होते हैं, वो तो वक्त बताएगा। फिलहाल के लिए जो दो सबसे इंपॉर्टेंट, तीन सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम वो आप लोगों को मिल गए हैं। एक आपको सीजीएल का मिल गया है, आपका फॉर्म आने वाला है, 22 अप्रैल से पेपर होगा, 2 अप्रैल में पेपर होगा। CHSL का आने वाला है, मई में पेपर होगा। MTS का आने वाला है, जून में पेपर होगा। इसके अलावा CPO वाला, ये तीन चार पेपर तो आपके अच्छे हैं जिनकी आपको अच्छे से तैयारी करनी चाहिए। तो पूरे ईमान मन से लग जाइए और मैं आशा कर रहा हूँ कि आप लोग मन से पढ़ाई कर ही रहे होंगे, तभी आप इसको अच्छे से फॉलो कर पाएंगे। ठीक है, तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and have a great day. Thank you so much.